हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम तो स्टु ओन, मैसल देवरत राज, पर्सुइंग मेवेस परम इंस्टिटीट अप मेडिकल साइंसेज, भी यू वारा नसी मैं पिछले 5 साल से बायोजी पढ़ा रहा हूं और बायोजी पढ़ाने का हमारा एप्रोच यह रहता है कि पहले हम चीजों को समझेंगे, उसके बाद उसको लंबे समय तक याद रखते हैं तो समझने से वो चीज़ें लंबे समय तक याद रहेगी और उसको लिए हम लोग क्या करते हैं को थोड़ा सा ट्रीक बगएरा बनाते हैं और उस ट्रिक से उसको अच्छे से याद रखते हैं ताकि चीजें अच्छे से रिकॉल हो पाए एक्जाम के टाइम पर क्योंकि बहुत सारी चीजें याद रखने के लिए हो जाती है तो सारा मिक्स अप ना हो जाए इसके लिए अल विए इसके बात करते हैं सबसे पहले अमोग बात किते थी इको सिस्ट्रेक्चर और कन में बताये हैं कुछ मेजर एंवाइटिक थेटर होते हैं दूंचे प्रेचर लाइज वााटर लोटर दो है चार बेड़ी बात कर दो जो कि और नीद को्वाइजम को और और नीद की आ प्रोड़क्टिविटी डिकम्पोजिशन और इनर्जी फ्लो पड़ चुके हैं जो प्रोड़क्टिवीटी क्या होता है इस प्रोड़े के बाता है लिए जो प्लांना ऊसे कुलाई को प्यक्तिविच्वा खाना बनायेका उसमें से कुछ हो मत सब्रक्टिविचद्र करक कर के लगा फिर क्या कर findet ऊस्प्लांट को खाय हुए उस फैस्ण से कहा जला जाएगा में ट्रांसिपर हो जाएगा ठीक तो माता है कि प्लांट के पायो मास के बारने वह होता है तोठी जो पूरे इको सिस्टम मेनya Set रोटीशर को आपने, या राविया Kis flexor Strategy के औरफ स्कुट्डू करने के बाद PC वो पर्लांट जो विह बनाया से तुदी τοफिआ है कितना common किया है उत्तिक टान कितना ही किया उत् themes करने के बाद sa तोटल इतना प्रोडक्शन और लाट के कान याणी प्रोडिशर के तरहर वीजिए हीङो बात रागशक से के वाल लगज सक्वाथ कते हैं आ कि लिचींग कि टामोली जब और इसके बाद आपका क्या जाएगा यूमी फीकेशन यूमी फीकेशन तो फ्रेंग्मेंटेशन क्या होता है फ्रेंग्मेंटेशन होता है कि जो भी आपका व्रेश्ट मेंटेशन होता है इसको क्या सबस्टांस में बरेकडाउन करता है उसको क्या बुलते हैं उसको बूलते हैं बांच को सकता है इसको क्या होता है जो कि अब इसके बाद की बाद वाते हैं फ्रेंटेंस के बाकिल आता है लीची मतलब क्या कि एक अगर बड़ा सा अब उसमें से कुछ इन और गेनिक निट्रियंट्स बोलें क्या होगा कि जैसे यह लेग करके कहा जला जाएगा नीचे तला जाएगा तो इसको बेक्टरिया और फंजाई होता है इसको डिकंपोस करता है और सबसे लाइस क्या होता है यूइफिकेशन विमस फटान होता है तो यह डाइकाम भी स्कर चुके थे इसके वाल हम लागे बड़ते हैं इनर्जी फ्लो में आपको मताये थे कि आप से कोस्टर कैसे पुछेगा पुछेगा कि जो प्राइमरी प्रोडूइसर जो प्राइमरी प्रोडूइसर है यानि की सिंपल प्रोडूइसर बोल नहीं उसको उसका ट्रॉफिक लेवल क्या है उसका ट्रॉफिक लेवल क्या होगा फर्ट ट्रॉफिक लेवल प्राइमरी प्रोडूइसर का ठीक फिर बात आता है प्राइमरी प्रोडूइसर का ट्रॉफिक लेवल क्या होगा तो प्राइमरी प्रोडूइसर का ट्रॉफिक लेवल क्या होगा सेकेंडरी प्रोडूइसर क ये आपको यहाँ पदेगा और ये एक जम्पल थमान। ना बात कर शुके थे इसके बाद आपनौ रहे थे फुडवेब क्या होता है फुर्चन और फुडवेब दो तरह का थीज हम परे थे हैं पुर्चन में लोग करे ने त्रैकर्पर पुर्चन त्यक्रे ग्रास को सब्संद्रेगा गोट और गोट को सब्सक्रणिला थे त्राइस दाइए तो बहुत सारा फूर्ट जब एक साथ ऑपरेट होता है तो उस पूर्चेन को क्या बोलते हैं गूर्प फूर्चेन को क्या होता है इसको क्या होता है अब प्लांट को जो सबसे पहले खाया उसको क्या बोले क्या है या फिर इसको क्या बोल सकते हैं असलों इसको क्या होता है लोगा या चेंटरी इसकों क्या है छॉक्ताइब का पार्डी ओन कर्णियों कि कर्णियों एक हर्डी मूस्पार हमेसा क्या होता है जो फ्लाउंट भूखता है क्या होगा और और उसका लुट प्रोफिक लैवल पुशे निया जो रहां जाता है कि खुछे तो इनर्जी प्रामिट्स का दोरोगी प्रामिट्स को रहें, क्या पाले तें इनर्जी प्रामिट्स के बादे का उनिवर्सल नोग बता है कि पीरामिट्स इनर्जी इस सब्स्क्राइब कirens siya क्यों अप्राइब कुछ सब्सक्राइब और गिन्षी को regulation अब से आता है ऑलवेज इम्ट्राइब मेर बल्रेग में बैना था इस問題 से घुशन आता है यह थ्यान नहीं है कि पिरामीड of energy हमयशा क्या वहागा अप्राइट पिरामीड को अप्राइट या कि in वर्टेट कंपोते हैं जब यह वाइड हो और टॉप क्या हो नेरो तो उसको क्या वेंगे अप्राइट पिरामीड और अगर इसका ठीक उल्टा हो जाएगा है इसे इसका उल्टा आजाएगा कि क्या बोलेगे इसको इन्वर्टेट पिरामिट बोलेगे तो इन्वर्टेट पिरामिट कभी भी इनर्जी का नहीं होता है और इसके साथ ही हम आपको बटाएथे कि अगर पिरामिट अब नमबर ह तो पीरामीड बायोमास तो। तब क्या होता है तब इन्वर्टेट. भी हो शकता है। तो पिरामीड नमबर दिया है शुर्ट को पिरामीड नमबर अपर भी इन्न गाल कफ को अ्कन समझाए यहां कैब किसे होगा हिसे से पहले हो ₹ अब इसको समझेने के लिए समझना पड़ेगा इवल्यूशन एक देखको करें इवल्यूशन और इवल्यूशन दोनों साथ साथ होता है तो आप पहले यह समझ लिए कि पर इवल्यूशन क्या होता है कि अब्सक्राइब यार्थ बना होगा फिर सबसे प्लांट वना तो इसी में या तो मिट्टी में या पर पाणी में जीजंतू पैदा लेंगे अब बात यह है एक में नया नया इसपेशीज बनता है जैसे एक एकड़ापल रहे हैं, मानके चलिए कि अभी ये एक एडिया है, प्रिस्वी पे अर्थ पेट यही एक एडिया है, इंडिया में ही, किसी दंडल में, किसी पहार में एक एडिया है, उस एडिया में जॉदा मुथी है, क्या है? जॉदा मुथी है, जॉदा मुथी है, जॉला मुंकी भी स्कोट हो चुका है तो यहां पर आसपास में जितना भी जीव जन्तू होगा पेट बोदे होंगे सब के सब यहां पर क्या हो जाएंगे मर जाएंगे इसका डेर बचे का यहीं होगा 500 साल के बाद 1000 साल के बाद अब क्या होगा कि यह एडिया क्या पूरा हो चुका है यह फूरा एडिया से लाइफ खतम हो चुका है तो अब यहां पर लाइफ नहीं बचा लेकिन कि एक हजार साल के बाद जाएंगे फिर वापस हम किसी इडिया में जाएंगे तो जो हम देखेंगे यहां धास चलने वाले जांबर पाए जारे हैं है हजारों साल के बाद तो ऐसे संबब हों है क्या होता है इसी को बोलते हैं सब्सक्राइब और इस तरह से सारे सब्सक्राइब करें एक पूरा एको सिश्टम बनाएगे और इसी प्रोसेस को जिससे नया नया एस्पेसिट बनता है उस प्रोसेस को क्या बता है तो डिकलोजिकल सक्सेशन दो तरह का होता है य। तरह कोड़ाइब दूनु भूषा एक अधर प्रैमरी शेशन और एक को पूल्ट है सेकेंडरी शीचेशनर है ओप जिए पूल्टिकल सक्सेशन टाएग ते उन मलता है हुआ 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 हक को आपकोशुक्री प्राइमरी सखेशन रसे में अंतर सिबसे बड़ा कि आपर किया कि लग要म कि सबने सबसे पहला और सबसे इंपोर्टेंट step बता है स्बसे इंपोर्टेंट वह कि मान के तलिए कि इसी प्यक्प पहार था, जिस क्या था, पहार पेर प्धर होता है, तर प्धर में पेर-पोदाओ के क्ला नहीं, प्या चाहिए मिट्टी चाहिए, तो इस पहार में जोई पत्थर था एक पत्थर को छोटा-छोटा ठुकड़ा में तोर के और उसको क्या बनायागा? स्वाइल बनायागा. यह क्या बनायागा? यह क्या बनायागा? स्वाइल बनाया. तो पथर को यह रॉक है. पथर को तोर के स्वाइल बनाने का जो प्रोसेस होता है. उसको हम लोग बोलते हैं वेदरिंग और रॉक्स. कि क्या बताब तो वेदरी इंग अमसा एक वो डूंप अप्का अग्से राटे बोलता है कि वेदरीं ऑफ रॉप्स इस और इस्ट्रीमी सुन प्रोड़ इस इटेक्स्टाजन कि इसने सब्सक्राइब करना कि इसे पहले कभी कोई जीवन नहीं तो ऐसा एडिया जहां पर पहले पास्ट में कोई लाइफ एडिस्ट नहीं करता था पहली बार अगर उस एडिया में लाइफ एडिस्ट होगा लाइफ फॉर्म होगा तो उस सक्सेशन को क्या बोलेगे हैं प्रैमरी सक्सेशन तो प्रैमरी सक्सेशन के बारे में पहला कोईट आप दिना लगएंगे हैं प्रैमरी सक्सेशन लिख रहे हैं मौन दिकर का मुदर क्या समझाएं हैं अब यूद्यस्ट इसमें पहला प्रैमरी डास थिया नगना है प्रशंट इन बियर रोक्स परियला पॉयंट या भी कहां हो सकता है गॉल केरी या जहां पर जो अब पर कीप इस पोट वाओ नात हो सकता है ठीक है तो ऐसे जगाँ पर जहां पर पहले लाई नहीं था कि सब्सक्राइब कि वेर वेर लाइव दिन एपिस्टेड इन पास्ट पास्ट में कभी लाइव एपिस्ट नहीं कर रहा था ऐसे देगा पे वहां पे प्रेमरी सक्सेशन होता है सेकेंडरी सक्सेशन का मतलब समझिए कि सेकेंडरी सेक्सेशन का मतलब है है कि मान के चलिए आपके गउऔ में बमाट आया ये प्रेमरी तो पूरा घर्दवार पेड़्वारा डूब जाएगा तो वहां सिर्फ क्या बचेंगा पानी ही पानी जब बाण का प्वाणी वापस निगलेगा तो वहां एक भी जिन्दा नहीं बचेगा सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगा मिट्टी और बांकी मिट्टी में इलावा पेपोदा और घर्टा जो भी अबसेश्यें अधिक है? तो जो ल्यास हो पहे था, वा र依ा शुडगा है? खतम. जो लाइफ पहले था? वो लाइफ की ऐचुगा है? खतम. अब बाड़ माणी जाने के बाद नया पेर पोधा वगेगा फिर को भी राइगी फिर से क्या नया जाना रहेगा सिकेंडरी संसेंट प्रैमरी संसेंट कि जिन्दी में पहले कमी लाइफ था ही नहीं वो जगह जब से बना है तब से आप एक भी पेर पोधा या एक भी जीव जन्दु वहां पे नहीं बना है आस्तर ना गया है ना पहले बना. तो यह जी है ब्यदीर यह ब्युद्र रॉक कि तो ब्यद्र रॉक्स में जो सक्सेशन होगा वह क्या होगा प्रेम्डि सक्सेशन और पहले से लाइफ जहां एंजिस्ट कर रहा है महां पे अगर फिर से अगिर से लाइफ आएगा बीच में तो यह प्रोग्या था बीज में लाइफ खतम हो गया था क्यों खतम हो था नेचरल के लविटीज के गारे तो अब अगर वहां सेक्सेशन होगा पर शुक्त का लेंगे सेकंड्री सेक्सेशन यह लिख सकते हैं कि कि प्रीश ली लाइफ एग्जिस्टेड इन दिस आप यह निए यहीं है जब पहली बार राइफ बना है उससे पहले पया ही नहीं था तो क्या बोलेके उसको प्रैमरी सेक्सेशन का बोलेने जब पहले लाइफ था सबसेंखंग कि रießकीं यन में क्यां उद्सेंग कि और फिर से लाइत रहा का वार्ए है क। आप हं, याँ से यौा टो आब बात करते हैं कि क्लाइमnéक्स क्रहा जाइंए चाहरे हुआ हां forskला वार्ट इस्वियं मestथ का स्क्राइब करिए तो जैसे को शमज़े है जैसे शाम से पहले किया था पहार रोक्स है रोक्स से क्या वाना स्वाइब तो थाने वाले को ने होना है गर्भी बॉर्स अब ग्रास आने के बाद क्या है हर्भी वोर्स और अब इसके बाद कोई नहीं आए रहा है इस कम्यूटी में इसके बाद कोई नहीं आए रहा तो पहले कम्यूटी सिफ इतना सा था थिर कम्यूटी इतना उनलवा होगा और उसके बाद ये फैनल कम्यूटी बना उग इसके बाद कोई कम्यूटी नहीं बनेगा ये क्या हो गया क्लाइमेक्स कम्यूटी हो गया जो maximum number of species के एक और इके एकूलोजीकल सेक्सेशन में बनता है एक सक्षेशन में सिज्टाता पैद सब्सक्राइब हात like अध्याव 10 एंसहां सब्सक्राइब करने में विए सब्सक्राइब करते हैं एक साथ मिला के तो यह वह ओतेंगे इसके बाद एक बाद आता है इकलोजिकल सक्सेशन सक्सेशन और प्लांट्स अलग से आपका सक्सेशन और प्लांट्स अलग सक्सेशन में मैंली दो तरह का सक्सेशन होता है और जिरार्ज सक्सेशन यह मेजार्ज सक्सेशन होता है यह फाइनल विजल्ट है मतलब हाइड्रार्ज वाला भी मेजार्ज सक्सेशन में जाएगा और जो जिरार्ज वाला भी है वह भी मेजार्ज सक्सेशन में जाएगा अब सबसे पहले इतिकिनों वर्ड समझते क्या है है अध्रार्ज जिराज और मेजार्ज तो हाइड्रार्ज कंडिशन जो होता है हो हा हुआ रखने भप पंदीयों तो और है कि जो चिड क्सक्विता कि आदेश्य हैं चुशे प्रेखने लेक्त प्रेश्चन सेक्ष्य वाटर थे सब्रोने कि यह क्रिक्षर्मनेंट्रस नइयुक्षाएं पर दमनाना और हो दितर ही जैने इसकर स्षांद आद़ सम फार्ट 20 टो के है षीम जलीं आपटा के मिनी आप यह जोरा यह तरी सिल्टा है इस प्यमें पार्सेश्थ हीग्जेश्ट के अगु से अगारा का मिरें भी लुब से हैं तो अग्वेतिक एकोसिस्टम जैसे वो सियन तो ओसी अमें अगर कुछ सक्षेशन हो रहा है को एक पहले प्लांट बना फिर पूरा पोरेस्ट बन लिया तो ओस्यों में सर्शेशन होता है वो सक्षेशन क्या होते हैं है इसके बाद करते हैं सबसे पहले स्टाट करते हैं है राज है है राज सक्षेशन को तो कहने का मतलब क्या है कि पानी पे सक्षेशन होगा है तो बहुता है कि पानी में सबसे पहले क्या बना होगा सबसे पहले क्या बना होगा उसके बाद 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 क्या बना होगा और आज हम इतना सारा देख रहे हैं तो उसी के लिए यह डाइग्राम है आपका हाइड्रार सक्षेशन किसका डाइग्राम है सक्षेशन ऑफ प्लांट सी वाटर देखिए एक एक एवी सीवी इस तरह से धान देना है सबसे पहले थाइटो ब्लेंट अब तोगाम होता है जो पर इंश्युम ए法 का पानी है सबसे पानी कॉंपना सबसे पहले थाइटो पना प्लांट इसके बाद चपना ते समस्ट इव्वर्ण है और पॉनी के अंधर भोकर रहा है पॉनी के अंदर पॉनी के अंदर है यूपर जो पॉनी के बाद इसको में सब्मर्ण है कि सब्मॉठ्ट श्टेज से जा उना है सब्मर्ड फ्री फ्लोटीं प्लांट सेज फ्री प्लोटिं का मतलब देंगिए मतलब यह इसका जड़ जो है पौनी में उपर यह नहीं नीचे फिक्स महीं है जब वाटर वेवी जर वदर जाएगा यह प्लांट भी जर जा सकता है फ् प्राइज में कोन सा इता जाएगा सब्सक्राइब को देँडी इसके वाद सब्सक्राइब और इसके बाद आता है प्लाण वह पर गुंश्रा वह पहले कि हाडियों में डेवलप हो जाता है वार वरा वारा वारा सा इस से बढ़ा बोटें अत्रख सुन देश्टेश्ट है इसके बाद माझना आटा कि अधि कि यह चुर्ण लाइक कर इस अधा है कि अधिया बुर्ट लाइक अधिशन होता है वहत तरह के पिर पोदे है और बड़े पिर विए हुदी उत्क है उसमें इसको क्या बोलता है इसकर अधिल और इसक्रब स्टेज आने के बाद सब से लाच्टमिक आता है पुरेश् यह साथ स्टेज है यह साथ स्टेज का आपको सिक्वेंस ध्यान पर रखना है और डायग्राम अगर देखे देखे पूछेगा तो आपको पूछेगा कि बी क्या है तो आप बता सकेंगे ती सम्मझ प्लांट है तो डायग्राम भी आद रहना चाहिए और साथ स्टेज का सिक्वेंस याद करना जाहिए अपका काम हो जाएक नेक्स्ट है हमारा है पर समझें कि नेचर में सूट लुवा है पर ये बाना में प्लांट लाण अहयें और उस प्लांट को रिखोर्स को यूज करता है बो एंवान तो याद भिखाуск connection भीक प्रोडीश लेंट गोड़ेद नियूट्रियेंट्स चाहिए और कांजूमर को भी नूट्रीयेंट्स ले लिगा लेकिन सवार है कि प्रोडूइसर को पूं देगा तो प्रोडूइसर को क्यों से लेता है अब बात यह अगर इसी तरह से लेता रहेगा तो फिर इंवारमेंट का तो फिर इंवारमेंट को देगा तो इसके लिए चलता है एक साइकल होता है जिसमें प्रोडूसर इंवर्यमेंट से लेता है फिर इंवर्यमेंट को देता है फिर इंवर्यमेंट से लेता है फिर इंवर्यमेंट को देता है क्या देता है क्या लेता है तो न्यूट्रियेशन का जो इस तरह का जो साइकल चलता ह है इस साइकल को अमनों नीव्क्रेट साइकलिंग बोलते हैं जिस्में डृट्रिय individu जो है प्रोड्यूसर और यांवरमेंट के उर दो अब बिची में साइकलिक में कि डिपीट होता रगता है तो नुट्रियंट साइकलीं में एक वर्ड आता है इस्टेंडिश्टेट। इसका डिफिनेशन आपसे पुषा जाता है एकडाम में इस्टेंडिश्टेट का डिफिनेशन आपके एकडावी लिखा हुआ है कि all the mineral nutrients, all the mineral all the mineral nutrients present in the ecosystem कि यह वायु आप लाट लेवर पलेंग्स का भका सारे इसारे स्वाडर को ऑगा रोते स्टेंडिक स्टेप इस यह डिकले श्डेयटा यह दिकल ग्यादा है यह जादा रहा खेंटानल प्लेघ्ज का उसके यह समझ जाएगाः और हो तो और पहों बोड़ी है क्योंकि प्लांत को पॉंस्टेंट निट्रियंन सप्लाया और एटमोस्थेर को भी वापस कोंस्टेंट चाहिए ताकि एक बाद में वो देबायक तो और प्लांत से कहां ले ले लेगा तो इनिमल से फिर कहा जाएगा तो इनमल से फिर वापस मा चला जाएगा इंबारमेंट में चला जाएगा एड्मोस्पेर में चला जाएगा तो पूरा का से कहले शुक्त में तो जो न्यूर्ट्रे और साइकल में लिए वह दो तो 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 रहा होता है गैसिस और सेदिमेंटरी कि मतलब गैसेस जोगा जो गैसेस वोगा दो नाइट्रोजन परते हैं क्या पड़ते हैं कि कारवन और नाइट्रोजन दो ठीक और सेडिमेंटरी है उसमें हम लोग फास्ट पोरस कि छब फ़गेरा परते हैं तो क्या क्या पड़ा है क्या स्वें कामने और हैं कारवन बीद्रीयंट है कि कॉस्पोर सब के लिए इनिमल के लिए यह सब नृट्रीयंट की बात हो रही है और इसी को चाहिए प्लांट को भी चाहिए और इंवारमेंट में भी इसका स्टॉक बचा रहना चाहिए ताकि फिर से वो लेक्ट जन्रेशन को सब्लाइ कर सके इसलिए इसका साइटम जरूरी है तो सबसे पहले आपको देखते हैं कारवन साइटल अश्कीर्ज जरूरी हो सबसे कि आपको यहिए न्युक्त देख सकते हैं कि जो एक्टम स्फेर में कारवन डायक्शाइड है उस कारवन डायक्शाइड को फोटो सेंदेशिस से पौन ले लिया प्लांट में लिया है यह भी क्या है जो इंदर यह भी पोटो संदुस्क लिकास कर लिया कि अब यह दिना थे प्लांट के अंदर जितना है जो साधना कहा मिल जाएगा कि मिल जाएगा एकट इा जाएगा ट्रैस में और फिर एंईमल भी तो इसी से क्या बनेगा आप जानते हैं कि पेर पोधा जो है आजारों साल ते कगर विठी के अंदर दवा हुआ है तो प्रेशर से क्या बन जाता है कोईला बन जाता है और अगरा यह सब बन जाएगा दूसरा है आप जंगलों स्वेसं उन लाइट को लिए थी से करट दनेगा चो दूसरा है आप जंगल को जला रहे हैं बर्णी को फॉरेस्ट फ्यूल और और गनिक डेवरिस्ट जो भी चीज चला रहे हैं जलाने से क्या होता है कर दोता है उसका कर दोता है करने के लिए आप फॉसिल को जलाते हैं तो इस तरह से कारवन का साइकल जलना रहता है करवन और उक्साइड एक्मोस्पेर से आजाएगा लिविवर्ण की जाप पर प्रांट और इंवर पे और फिर वाइब से नहां जला जाएगा एटमोस्पेर यह आपका कारवन साइकल इसके बाद हम बात करते हैं फॉस्फोरस साइकल का तो फॉस्फोरस क्वेश्टन आप से फॉस्फोरस वर्ष अलपर आता है सेडिमेंटरी में और और कारवन और नाट्रेजिन आता है कि आप गैस थे तो पहस्फोरस सैटल यहां से अम लोगं चालेंगे पढ़ना रॉप मींडल से पॉस्फोरस का मेल सोर्स किया है रॉप मेंडल जो पत्थर है उस पत्थर में फ लेदेर्इंब होते हैं तो पथर फूटे का विघ्री मगा स्वाइल बने तो पत्थर में पस्पॉरस काओ हो यह अब स्वाइल से पस्पॉरस कौन ले राए था अब टेप फ्याट प्लांट ब्रोडिक्त ब्रोडिसर प्लांट होता है तो स्वाइल से कोन ले लियाсон या फिर पॉस्पॉरस प्लांट ले लिया अब इस प्लांट को तो जो खायगा यह होसे पॉस्पॉरस प्लांट के पास आ गया नहीं आ गया अब क्या होगा कि एक बिन यह प्लांस भी मरेगा और एक नीये विए मरें गाण लोटी मरेगा कि उस दिन दोनों का cabeza صlares का प्ल स्वाद डंटिर्ट एप फिर उसका या तो फस्पोरिक्स वो वावाववा स्वाव है कि तो में तो सब्सक्रूर निगला था और वाप वीना स्वेर में आगया यह पूरा साइकल को गले हो गया है इस पूरे साइकल को तो लिए प्रसक्राइख जो आपके सेल्टा इनर्जी करेंसिया है तो तो एडिनोसाइट ट्राइप फॉस्पेट चाहिए उसमें इसके लिए फॉस्पोरस चाहिए तो बीना एटिप का कोई भी छेल का मेटाबोलिक एक्टिपिटी नहीं हो पाएगा तो से दिनता नहीं रापाएगा पहला बात है नुश्पार पॉस्पोरस होता है वह सेल मेंब नुक्लीक ऑटाइड बनता है नुक्लीक एसे बनता है किस से बनता है दो इसमें ती चीज़ होता है दिने और आरना में किया होता है आप जानते हैं कि जो डीने होता है वो क्या होता है। चाहिए तो फोस्फिट चाहिए कि एंजिंगी बताना चाहिए तो बोलता है कि सब दोंगा और इसके बीना तो इसी लिए फॉस्पोरस का जो है cycling होना जरूरी है वालाइस का सप्लाय ऑगल स्टोड़ेग जरूरी है बुलता है जो मैं डिजरवायर रॉक नतलं होता है लॉन को और नाे डिया हूए इसके आपना नाइक्रोजन सैकल और भजपन में परे थे हम लुग फिक तो मैट्रोजन सैकल भी अपको थोड़ा बहुत अडीया होना चाहिए यह तो नुट्रियंट का साइक्लिंग है यह दिन्ट का साइकलिंग तु forgiving जरूरी है और क्या होता है यह दोनों चीज आपको बता दिये क्योंकि इंविरामेंट में कॉंस्टेंट सप्लाइज आई होता है इंट्रियेंट्स के लिए जो भी और इनिजम आएगा उसको नुट्रिसर जाहिए सब्सक्राइज में बसे को स्हीं थीजिए। कि इसके बाद हम लोग बात कर रहें एको सिष्टम सर्विस्टिस Как उस हाब करें, इसल vaccin केसी ऋस्टेंट शेञ्टर जो भी नरिमेंट के आपको सिष्टम में हो आपका अप्स तरह है आप डिन है, रात है, कि अब बताइए कि जहां आप रहे हैं वहां रहने से आपको फैदा है कि नहीं है वह फैदा आपको कौन पहुंचा रहा है इसको समझिये इसे कि कि एको सिस्टम सर्विस का मतलब का है एको सिस्टम सर्विस का मतलब है कि आपके बदल में अगर पेर कोदा है उस पेर से आप खल खा रहे हैं तो आपका एको सिस्टम आपको खाना दे रहा है कि अगर आपको खाना दे रहा है तो हम बोल सकते हैं कि एको सिस्टम आपको सर्व होता है بija करेंध की उसके आजपास होता है और वो क्या तो एक जगत से दूसरे जगइज कर ट्रानसफर करते हैं जहाँ इंसट्म में रहने से प्लांन को फैदा हो गाँ कि नहीं को एक इक और अभी मेराने से हर एक परणिंजम दुसरे करो 뉴스 से फ्यादा होता है Durganтаки इसलिए संब मिलगू च्रकते हैं सब एक सा आज अजय आंए हैं कि जहान इंसां वहां सिमRI 1998 nade कि और ने रहेगा थे इंच teu weekend कर वांपे रहा को नौने रहें इंच वर पुलीणेशन कहने सिर्ट अम्झने कि अकि समझने कि चीज घा की एको सिस्टेम आपको कestarि सर्विस प्रवाइड पा चाहिए उस का हमको वैल्यू देना चाहिए। विल्ल है कि आप पर лейक्षिक पि ईको सिंटम हो रहा है उस से जो चरुका बिल्ल है उसको क्या होलते हैं हमलोग दो उस्टम सर्विसे मूदभेस्प एक साइंटीsten था रोबर्ट कॉंस्टेंजा प्याना प्राइट इसका रोबर्ट कॉंस्टेंजा यह बता है कि एको सिस्टम में जो भी प्रोसेस हो रहा है अगर पूर नहीं होता तो लाइफ ही नहीं होता तो रोक से स्ञिस्टम में होता है तो नेचुरल प्रोसेस्टेस है वो तो एकोस्टम में diplo अपने हम होता है तो हम से रहा है हमको बना वेट्वनानके और थे कि पारहा है तो वत को संगना है कि सभी मुझें पूर तो आपके इंब्न में करवन डायम जादा हुझक यह तो और फिर और और सिज़न और देता है तो इस तरह से और को प्यूरिफाइड करने काउं कुर रहा है प्लांट कर रहा है मतलब आपका एकोसिस्टम कर रहा है कुन कर रहा है तो इस तरह के बहुत सारे सर्विसेस होते हैं जो कि एकोसिस्टम देता है रोबर्ट कॉंस्टेंचा होता है कि यूएस का 33 ट्रिलियन डॉलर यूएस का 33 ट्रिलियन डॉलर जो कि पूरे वर्ड के ग्लोबल जीडिपी का टीम गुना है उससे भी कई गुना ज्यादा है कि इतना रुपियां आपको एकोसिस्टम के सर्विस का वेल्यू है अगर आप पैसे में बूला जाए तो एकोसिस्टम जितना सर्विस दे रहा है उ उससर्विस का वेल्यू जो है एक प्राइस टेक लगाया अगर हम तो यूएस का 33 ट्रिलियन डॉलर आएगा बुलता है कि इकोसिस्टम जितना भी सर्विस देता है उससर्विस में से 50% वेल्यू कौन से सर्विस का है स्वाइल फोर्मेशन का है कि इसका है कि इसका प्राइब करेंगा है कि इसका बने गार्व जब तक नहीं होगा तब तक इकोसिस्टम बनेगा ही नहीं तो सबसे ज्यादा जो जरूबी चीज आए उससे ज्यादा जाए उस्टम सर्विस में वो क्या है 50% स्वाइल फोर्मेशन है इसके अलबाद 10% रिक्रियेशन कि इसका है रिक्रियेशन और नुट्रियेंट कि इसका है और इसके अलावा भी 6% जाए वो किसी और चीज को वेल्यों गया है काने का मतलब यह है जी एकोसिस्टम को जो कुछ भी दे रहा है उसको अंडरेस्टिबेट नहीं कर सकते हैं ऐकोसिस्टम को जो भी सर्वीश है वो इकोसिस्टम की शर्वीश बहुत ही वैल्यो एवल है और हमको उसको क्या करना चाहिए वहारा चाहिए Uhuduj करने पिर आपने अपना घर बनाए ढारहे हैं और को अब आपना गर बनाब शुक्त को और प्रेस्त है को घा people और परेंस को के टीलिए ने से लूंड यहलak मैं इसके चैक्टर तम और है इसे और इसको इस में सबसे pensy एंपोर्टन चीज इब वह सककेशन सबसे कीुटले से सकशेशन से पहले जब सब को अदाता था ओंड ने की चार सिंड पर में से 14 ख सना अदालना न असलब चार न मौर्बा showing तो उसमें से जो इकोलोजी का chapter है यह इको सिस्टम माला chapter है इसमें से अकेले सक्सेशन तो सक्सेशन टॉपी बहुत ज्याधा इन्पोसेंट है इसको फोड़ा एपे साइच करके पढ़ाया अपको इसमें कॐ इनियर कम्यूनिटी होता है succession में क्या होता है? quinear community या फिर quinear species ठीक है? तो quinear community और quinear species क्या होता है? जो species पहली बार वहाँ जब succession हो रहा था तो पहली बार वहाँ जो species होना जासर फाइट लेंग गॉण तरो ये क्या है? quinear species है आपसे उभेशे बेर रॉप में जहां पे फैली पार सक्सेशन वहां प्राइमरी सक्सेशन वोह पे प्वाइनियरख सिस्च क्या है तो अब देर रोग में प्वाइनस प्वाइनियर घ्रमियरख सम्मारी सक्सेशन होता है लाइकन लाइकें इस दा वाइंडियर स्पेशीज इन बेर रॉक्स ठीक है यह जीट आपके NCRT में लिखा हुआ है और यहां से पॉस्चन भी पुछा जाता है इसलिए इसको आपको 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 बढ़ा चुकिया है इस बाशा है इस देन्वह सोय है इक अधी भी ओर्यरट तेट सब्सक्राइब आपकोows आपकोित्सक्राइबे हैं नेक्स लेक्च्चर अमनों क्या सुरू करेंगे? बायो डैवर्सिटी एंडिक्स कंजर्डरेशा. थेंक्यू. On is to on, study is always on. Concepts के बहतर realization के लिए is to on पर बने रहिए.